हेलो एवरीवन मेरा नाम हर्ष है और आप सभी का स्वाग अथी इस एंड्रोइड डैवलप्मेंट टुटिरियल सीरीज में जिसमें हम एक वीडियो प्लेयर अप्लिकेशन बना रहे है जो एप हमने अब तक बने उसमें एक छोटा सा इशू है जिसे हमें फिक्स करना है इस वीडियो में सबसे पहले जानते हैं वह इशू क्या है यह जो एप्लिकेशन है मैंने अब भी इंस्टॉल किये अगर आप देखोंगे तो हमारे पास पहले एक पॉप आता है जो कहते है स्टोरेज अलोग करो अगर मैं अलोग करता हो तो आप देखो कि यह शू एक्चुली हमारे मेन अक्टिविटी में कॉस हो रहा है कि सबसे पहले अक्टिविटी यही स्टार्ट होती है सो प्रॉब्लम है कि वीडियोस लोड नहीं हो पा रहे यह पर्मिशन ग्रांटेड का टोस्त दिख रहा है वाट यहां पर वीडियोस लोड के लिए लिखने के लिए यहां पर हमें दो कोड्स एड करने पड़ेगे कि जब पर्मिशन ग्रांट हो सो सिम्पली वीडियोस लिस्ट इस इक्वल टू गेट ऑल वीडियोस एंड इससे हमारा काम हो जागारा हमें यहां पर एक चीज और करने हमें फ्रेग्मेंट भी सेट करना है स so set fragment and match आतो by default वीडियोस फ्रेग्मेंट' सेट वो वीडियोस फ्रेग्मेंट आध यहां पर constructor कोल करो और इस विल यू आर वोक और यहांप। एक चीज हमें और करनी है हम यहां पर above cannot be initialize करना है so folder list is equal to array list ओके यह same work हमने actual में उपर भी किया था यहाँ पे जब runtime permissions हमें यह folder list भी initialize करनी है नहीं तो हमारी application crash हो जाएगी so now let's run our application and check whether it's working or not so finally grader build हो चुक है और application install हो चुकी है और सब कुछ properly work कर रहा है but यह actually हमारा issue था ही नहीं हमारा issue यह था कि जब हम application को close करते हैं and restart करते हैं तब यह problem आती है which means install करके फिर install करते हैं so in this case मैं उसे install नहीं करने वाला मैं सिफ उसकी permission को deny करने वाला हूँ so just go to settings app permissions and just deny it क्योंकि यह issue इस case में भी generate होगा और मैं से close कर देता हूँ अब हमारी application को एक बार start करते हैं so just click on this and again वो ही pop-up हमें दिखाई दे रहा है अगर मैं अलो पे क्लिक करता हूँ तो सारे songs लोड हो रहे which means हमारी issue हट चुके है and अगर मैं all folders पे क्लिक करके चेक करता हूँ तो भी हमारी application crash नहीं होती which means सब कुछ प्रोपर्ली वर्क कर रहे so that's it for this video thank you for watching and bye bye